Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग संख्याओं का vargmul nikalna सीखेंगे अभाज्य गुणनखंड विधि से, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को vargmul निकालने में बहुत सारी समस्या आती है। तो दोस्तों कोई बात नहीं, आप इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देख लीजिए। आज के बाद आप कितनी भी बड़ी संख्या का vargmul 100% सही और करेक्ट निकाल पाएंगे और आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मैं इसे बहुत ही आसान तरीका से समझाने वाला हूं। तो आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ध्यान से समझते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग एक छोटी संख्या का vargmul nikalna सीख लेते हैं, उसके बाद एक बड़ी संख्या का vargmul nikalna भी सीखेंगे, जिसके बाद आप जीवन में vargmul निकालने में कोई भी गलती नहीं करेंगे। तो देखिए सबसे पहले कैसे समझेंगे कि vargmul nikalna है। तो देखिए यहाँ पर अगर रूट के अंदर कोई संख्या लिखा हुआ हो तो उसका मतलब होगा कि उस संख्या का vargmul nikalna है, यानी यहाँ पर इक्यासी का vargmul nikalna है। या रूट के बाहर इस तरह से दो लिखा गया हो और अंदर कोई संख्या लिखा गया हो तो उसका मतलब ही होगा vargmul nikalna है। ठीक है, तो यहाँ पर इक्यासी का vargmul nikalna है तो सबसे पहले इस इक्यासी को बाहर लिख लेंगे, यहाँ पर लिख लिए। अब देखिए इसको एलसीएम की तरह निकालना है, यहाँ इस तरह से दो लाइन बना लेना है। उसके बाद देखेंगे कि इसमें किस संख्या से भाग लगेगा। तो देखिए दो से इसमें भाग नहीं लगेगा, क्योंकि लास्ट में अगर जीरो, दो, चार, छः या आठ में से कोई भी संख्या आता तो वह दो से भाग लग जाता, लेकिन यहाँ पर कोई भी नहीं है इसमें से, तो ये इसमें दो से भाग नहीं लगेगा। तो किससे लगेगा, तो इसमें देखिए तीन से भाग लग जाएगा। आप इस तरह से भाग देकर सोच सकते हैं। तो देखिए तीन से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो तीन दूना छः, यहाँ पर दो और एक बच जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो इक्कीस में भाग करेंगे तीन से, तो तीन सत्ते इक्कीस, यानी सत्ताईस मतलब कट जाएगा। आप इसे इस तरह से भी भाग करके देख सकते हैं। तीन से भाग करेंगे इक्यासी में तो आपका सत्ताईस ही आएगा भागफल। ठीक है, अब देखिए इस सत्ताईस में फिर किससे भाग लगेगा, तो फिर अगर तीन से भाग लग जाएगा तो तीन नवा कितना होता है, तो सत्ताईस, नौ बार यहाँ लगेगा। फिर देखिए इस नौ में किससे भाग लगेगा, तो तीन से ही लगेगा, तो तीन तिया क्या हो जाएगा, तो नौ हो जाएगा, तो तीन यहाँ पर लिखेंगे। फिर देखिए तीन किससे लगेगा, तो तीन से कट जाएगा, तो तीन एकम तीन। अब देखिए यहाँ पर जितने भी संख्या आए हैं सभी को यहाँ पर लिखना है। तो देखिए तीन यहाँ पर लिखेंगे, गुना के साथ लगाएंगे, फिर तीन लिखेंगे, गुना, फिर तीन लिखेंगे, गुना, फिर एक बार और तीन है तो तीन लिख दिए। एक लिखने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि एक से गुना करेंगे तो उतना ही आएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दो दो संख्याओं का पेयर बना लेंगे। देखिए तीन और तीन दो बार आया है तो एक पेयर बन गया, तीन और तीन दो बार आया है तो फिर से एक पेयर बन गया। अब देखिए vargmul निकालने के लिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो भी संख्या दो बार आएगा उसके जगह पर एक संख्या लिखना है। तो तीन तीन दो बार आया है तो एक बार यहाँ पर तीन लिख देंगे, गुना। तीन तीन फिर से दो बार आया है तो एक तीन लिख देंगे और इसको गुना कर देंगे। तो तीन से तीन में गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो तीन तीन नौ हो जाएगा और यहीं क्या हो जाएगा, तो रूट अंडर इक्यासी का मान हो जाएगा, यानी इक्यासी का vargmul हो जाएगा। तो दोस्तों इसे आप अच्छी तरह से सीख गए होंगे। तो चलिए अब बड़ी बड़ी संख्याओं का कैसे vargmul निकाल लेंगे वह सीखते हैं। तो दोस्तों इस दूसरे क्वेश्चन में आपको इतनी बड़ी संख्या बत्तीस हजार चार सौ का vargmul nikalna है। तो देखिए संख्या कितनी बड़ी हो चाहे कितनी भी छोटी हो, आपको वही स्टेप फॉलो करना है जो पहले क्वेश्चन में बताया गया है। तो देखिए यहाँ पर बत्तीस हज़ार चार सौ है, तो यहाँ पर सबसे पहले बत्तीस हज़ार यहाँ पर चार सौ लिख लेंगे। अब देखिए vargmul निकालने के लिए आपको इस तरह से दो लाइन बना लेना है, ठीक है। अब देखिए यह किससे कटेगा, सबसे पहले छोटी से छोटी संख्या, तो ये देखिए दो से कट जाएगा, क्योंकि लास्ट में देखिए जीरो है तो जीरो रहेगा लास्ट में तो वह दो से कट जाता है। तो देखिए दो से इसमें भाग देंगे तो आप इसे भाग देकर भी लिख सकते हैं या आप इसे सीधे काट सकते हैं। तो देखिए दो एकम दो हो जाएगा, एक बच जाएगा बारह हो जाएगा, दो छक बारह हो जाएगा, ठीक है। दो दूना चार और यहाँ पर दो जीरो है तो दो जीरो बैठा देंगे। अब देखिए यह फिर किससे कटेगा, तो देखिए यह दो से कट जाएगा, तो यहाँ पर दो से कटाएंगे, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, दो एकम दो और दो जीरो यहाँ पर बैठ जाएगा। अब देखिए यह इक्यासी सौ फिर किससे कटेगा, तो लास्ट में देखिए जीरो है तो यह फिर से दो से कट जाएगा, तो दो से यहाँ पर लगाएंगे तो देखिए दो चौका आठ हो जाएगा। और यहीं पर स्टूडेंट गलती करते हैं कि आठ तो दो चौका आठ कट गया, चार मरतबे कट गया, लेकिन देखिए यह एक जो है यह दो से नहीं कटेगा, क्योंकि दो से यह छोटी संख्या है। तो क्या करेंगे, जब नहीं कटेगा तो इसके जगह पर एक जीरो लिख देंगे। अब देखिए इस दस को लेंगे, दो से दस कितने मरतबे कटेगा, तो पाँच मरतबे कटेगा, दो पचे दस, तो यह जीरो अब ये लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए या फिर किससे कटेगा, तो दो से कटेगा, तो दो से लगाएंगे, दो दूना चार, जीरो का जीरो, दो दूना चार, दो पचे दस हो जाएगा। आप इसे भाग देकर इस तरह से, जैसे दो से लगाना है चालीस पचास में इस तरह से भाग देकर भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए फिर यह देखिए बीस पच्चीस है, तो यहाँ पर यह देखिए यह तीन से कट सकता है, लेकिन हम इसे तीन से नहीं काटेंगे। अगर फास्ट में करना है तो अगर उससे बड़ी संख्या से कट रहा है डायरेक्ट तो आप उससे भी कटा सकते हैं। तो देखिए यह पाँच से कट जाएगा, क्योंकि लास्ट में अगर जीरो या पाँच रहता है तो पाँच से कट जाता है। तो पाँच से लगाएंगे तो पाँच चौका बीस हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए फिर यह बीस तो कट गया चार मरतबे, लेकिन दो पाँच से नहीं कटेगा क्योंकि छोटी संख्या है। तो इसके जगह पर क्या लिखेंगे, एक जीरो लिखेंगे और यहाँ पर आप सीधा पच्चीस में भाग देंगे तो पाँच पचे पच्चीस यहाँ पर पाँच मरतबे कट जाएगा। अब देखिए यह किससे कटेगा, तो फिर से पाँच से लगाएंगे तो पाँच आठ चालीस और पाँच एकम पाँच हो जाएगा। अब देखिए अब यहाँ पर नौ से यह कटेगा, इक्यासी है तो नौ से लगा देंगे, यहाँ पर नौ से सीधा काट देंगे तो नौ नौ इक्यासी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या बचा है आप उसको यहाँ पर गुना करके लिख सकते हैं, जैसे कि पहले क्वेश्चन में हम किए हैं। लेकिन आपको फास्ट में करना है तो यहाँ पर जो भी संख्या बचा है उसका यहीं पर पेयर बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर दो और दो, दो बार आया है तो इसका एक पेयर बन जाएगा। फिर से देखिए दो और दो, दो बार आया है तो एक और पेयर बन जाएगा। और यहाँ पर पाँच और पाँच दो बार आया है तो इसका भी एक पेयर बन जाएगा। और यहाँ पर नौ और नौ दो बार आया है तो इसका भी एक पेयर बन जाएगा। अब देखिए vargmul निकालने का नियम क्या होता है, तो जो भी संख्या का पेयर बनता है उसके जगह पर एक संख्या लिख देते हैं, यानी दो बार दो आया है तो इसके जगह पर क्या लिखेंगे, तो एक बार दो लिखेंगे गुना। फिर यहाँ पर दो बार दो आया है तो इसके जगह पर एक और दो लिख देंगे गुना।
पाँच और पाँच दो बार आया है, एक पेयर बना है, तो इसके जगह पर एक पाँच लिख देंगे। गुना नौ और नौ दो बार आया है तो इसके जगह पर एक नौ लिख देंगे। अब इसका गुना कर देंगे तो नौ में पाँच से गुना करेंगे तो नौ पचे पैंतालीस हो जाएगा और पैंतालीस में दो से गुना करेंगे तो नब्बे हो जाएगा और नब्बे में दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो एक सौ अस्सी आ जाएगा। और यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी बत्तीस हज़ार चार सौ का vargmul कितना हो जाएगा, तो एक सौ अस्सी आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप कितनी भी बड़ी संख्या का vargmul बहुत ही आसान तरीका से निकाल सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपको मिलती रहे।